हलो फ्रेंड्स स्वागत मेरे यूट्यूब चैनल टैक एंड एसके एलेक्टक में तो आज किस वेडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके फॉन में भी जो फॉन का ये ऑप्शन होता है जो फॉन का बटन होता है अगर इसको प्रेस करते हैं तो आपका जो कॉंटेक्ट लिस्ट होती है वो नहीं डिस्प्ले में शो करती है ये सेट एज डिफाल्ट लिखा रहता है इसको अगर क्लिक करते हैं हम तो कुछ भी कुछ भी action नहीं होता इसमें और कहीं से भी कुछ नहीं हो रहा इसको back करते हैं अगर इसको फिर से touch करते हैं तो वही same display में show होता है set phone as default तो इसको हम किस तरह से सही कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस video को और देखते हैं कि ये किस तरह से सेट करते हैं सभसे पहले आपने setting में जाना है setting को click करेंगे setting के उपर आपको ये search बार दिख रहा होगा इस पर click करेंगे इसके बाद में आपने default लिखना है DEF ए default app का यो दूसरे number पर ये option आगया है इस पर click करना है आपने इस पर click करने के बाद में आप यहाँ देख सकते हैं default app Chrome phone and message जो लिखा हुआ option number इस पर click कर देना है जब इस पर click करेंगे तो आप सबसे नीचे देखेंगे second last में phone app का option एक इस पर click करेंगे जब इस पर click कर देंगे तो इसमें आप देख सकते हैं कि दूसरे नमबर पर जो option लिखा हुआ है phone system default आप इस पर click करेंगे जब यह click हो जाएगा तो simply आप बाहर आजाएंगे और आप इस phone वाले option को click करेंगे तो आप यह देख सकते हैं कि हमारे नमबर show होने लगे सारे नमबर show हो रहे हैं तो आप इस तरह से इस setting को set कर सकते हैं अगर वेडियो अच्छा लगे तो एक like जरूर करना और channel पहली बार आए हो तो subscribe जरूर करना वेडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्वाद